एक बार की बात है ये बात 71-72 की है बहुत सुंदर पूर्णिमा की रात थी और मैं चट पर घूमता हुआ अपने खुदा दोच से बाते कर रहा था कि तुम हम से मिलने नहीं आओगे क्योंकि सिव बाबा सकार तन में आते थे आते हैं जी तो बहुत दिन हो गए थे योग पूद्वार की नाइट थी अगले दिन गुर्वार था और हमारे याँ गुरुवार के दिन भगवान को भूग लगाया जाता है तो हमारी एक बहन जो ट्रांस मेसेंजर थी अभी वो नहीं है वो भूग लगाने के लिए ध्यान में गई है ध्यान में जाने पर सामने वो बाबा को देखती है और मैं रात को बाबा को मैं बहुत देर तक जागा बारा एक बजे तक और घूमते फिरते मैं कह रहा था कि कल आप हमसे मिलने नहीं आओगे बहुत प्यार भरा निवनतन दे रहा था हमसे मिलने आओ न आपका मन कैसे लगता उपर अकेले, हम आपको यहां कितना याद करते हैं, आप आजाओ तो आपको क्या कस्थ होगा, आप तो एक से किन्द में आ जाते हो, ऐसी ऐसी बाते कर रहा था, भोग लगाने के लिए ओ बहन गई, और उसके तन में शिव बाबा ने परवेश कर लिया सबके लिए आश्चिरिय की बात थी, कि प्रोग्राम तो कोई नहीं था, क्योंकि बिना प्रोग्राम के तो बाबा आते नहीं है, आज कैसे आगे, तो सब को मिला जा रहा था, जब मेरा टरन आया, तो हमारी दीदी होती थी, मनमोहिनी दीदी और दादी प्रकास मनी, दोनो की या नहीं की, देखो बाब तुमारे निमंतरन पर आ गया, फिर ये बात कोई नहीं सुन रहा था, कैवल मैं सुन रहा था, फिर दीदी की और बाबा ने देखा, दीदी मनमोहिनी, दीदी आपने तो बाब को नहीं बुलाया, कैसे आ गये, फिर मेरी और देखा, कितनी बा प्रारम्भ हो गई, बाबा ने कहा, कि बाप जो सर्वच अथरीटी है, सबसे बड़ी सत्ता है, वो बिना किसी अथरीटी के निमंतरन के नहीं आ सकता, फिर मुझे देखा कितनी बार बुलाया है, बस और आगे कुछ नहीं कहा, दीदी दादियों को बिलकुल नहीं पता किस बुलाया, किसे नहीं मंतरन दिया, उनसे बाबा पूछ रहा है, आपने नहीं बुलाया, कैसे आये, यहां से मुझे बहुत ग्रेट अवेरनेस हो गई, और मुझे लगा कि मेरा सिव बाबा से, ब्रह्मा बाबा से बहुत गहरा नाता है, मेरे बुलाने पर वो आ जाएंगे और तब से मैंने इस confidence के साथ अनेक बार बाबा को बुलाया, और सुक्स रूप से भी अनुभव होता रहा, कि वो आते, एक सुन्दर अनुभव और खुदा दोस्त का सुनाना चाहूंगा, फिर आगे बढ़ेंगे, बात एटीटू की है, हमारा आश्रम बहुत छोटा था, लेकिन एक प्रोग्राम था, तो 22 लोग आगे, 22 का हमारे आना एकोमोडेशन था, खाने पीने की वेवस्ता थी, लेकिन खाने पीने का परबन तो हमें करना ही होता था, चलो उनको सुला दिया, इधा उधर सब जगे टेंट लगा के, 22 लोग, गुरवार का दिन था, हम बनाया, साथ बजे क्या होने लगा, मुझे बुखार होने लगा, सरीर बिल्कुल ठकने लगा, और फिर भोग लगा बाबा को, तो हम वही किचन में हमारी बोरियां पड़ी थी, बोरियों पर बैठ के ही योग लगा रहे थी, अब आठ बजे और मुझे बुखार तेज हो और मैं अपने खुदा दोस्त को कहा, भगवान को याद दिलाने की तो क्या बात, लेकिन मैंने अपने बोली बुद्धि से याद दिलाया, A friend in need is a friend indeed, अब मुझे आवसकता है, 22 सो लोग हैं, मैं बीमार हो जाओंगा, तो मुस्किल हो जाएगी, इसलिए मेरे इस बुखार को 5 दिनों के लिए आप हटा लो, 5 दिन तक पार्टी रहनी थी, फिर सब जाने थी, फिर भले भेश देना, I am ready to face it, और मुझे ऐसा अनुभा हुआ, आठ से आदे गंटे में ठीक, उसी स्पीड से मेरा बुखार डाउन होके ठीक हो गया, मैं फिर से energetic हो गया, और मैंने फिर से अपना काम काच सब अच्छी तरह किया, क्योंकि बाइस सो उन दिनों बहुत जादा होते थे हमाईलिया, अब तो बाइस अजार, पच्छी सजार आते हैं, सब मशीने लग गई, कोई दिककत नहीं, तो काम किया, लेकिन फिर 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 दिन के बाद छटे दिन, same time, मुझे फिर से बुखार होने लगा, पाटी जा चुकी थी, मैंने का मैं चुट्टी ले सकता हूँ, और इस तरह मैंने फिर रेस्ट किया, वो सब ठीक हुआ, तो ये खुदा दोस्त की मदद का बहुत सुन्दरन बहुत.